दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आज की बड़ी और ताजा खबरों में। आपको बता दें कि प्रियंका गांधी ने bjp पर बोला जोरदार हमला, कहा नोटबंदी सफल थी तो फिर भ्रष्टाचार खत्म क्यों नहीं हुआ। वहीं मुख्यमंत्री योगी ने दी कड़ी चेतावनी, बोले गोली चलाई तो छाती पर मारेंगे गोली। वहीं करनी सेना प्रमुख ने राज्यपाल सत्यपाल मलिक पर साधा निशाना, कहा किसानों का ठेकेदार बनना है तो तुरंत दे दें इस्तीफा। वहीं तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने bjp नेताओं को दे दी कड़ी चेतावनी, बोले जवान काट लेंगे। वहीं भीम आर्मी प्रमुख चंद्रशेखर का बड़ा ऐलान, बोले योगी जहां से भी लड़ेंगे चुनाव, मैं भी वहीं से लड़ूंगा चुनाव। वहीं शपथ लेने के बाद अभय चौटाला का बड़ा ऐलान, बोले किसान बोलेंगे तो फिर से दे दूंगा इस्तीफा। वहीं राफेल डील में एक नया धमाका, रिपोर्ट में बड़ा दावा, बिचौलियों को दिए गए पैंसठ करोड़ रुपए घूस, सीबीआई और ईडी को भी थी जानकारी। वहीं विपक्ष के खिलाफ मुख्यमंत्री योगी के तीखे तेवर, बोले देश और समाज को बांटने का काम कर रहा विपक्ष। वहीं रालोद का Congress के साथ नहीं होगा गठबंधन, जयंत चौधरी ने संभावनाओं से किया इनकार। और भी बड़ी खबरों को जानने के लिए वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी बटन जरूर दबा दें। वहीं पहली बड़ी खबर, प्रियंका गांधी ने bjp पर बोला जोरदार हमला, कहा नोटबंदी सफल थी तो फिर भ्रष्टाचार खत्म क्यों नहीं हुआ है। ये आपको बता दें कि आज नोटबंदी के पांच साल पूरे हो गए। नोटबंदी के पांच साल पूरे होने पर Congress ने इसकी सफलता पर सवाल खड़े किए हैं। Congress महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने नोटबंदी के पांच साल पूरे होने के मौके पर केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा और सवाल किया कि अगर ये कदम सफल था तो फिर भ्रष्टाचार खत्म क्यों नहीं हुआ है और आतंकवाद पर चोट क्यों नहीं हुई है। प्रियंका गांधी ने नोटबंदी को डिजास्टर बता दिया है। आपको बता दें कि प्रियंका गांधी ने कहा कि अगर नोटबंदी सफल थी तो फिर भ्रष्टाचार अभी तक खत्म क्यों नहीं हुआ है, काला धन वापस क्यों नहीं आया है, अर्थव्यवस्था कैशलेस क्यों नहीं हुई है, आतंकवाद पर चोट क्यों नहीं हुई है और महंगाई पर अब तक अंकुश क्यों नहीं लग पाया है। और बड़ी खबर, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दे डाली कड़ी चेतावनी, बोले गोली चलाई तो छाती पर मारेंगे गोली। ये आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सोमवार को पश्चिमी यूपी के कैराना पहुंचे। पिछली सरकार के दौरान पलायन के कारण चर्चित हुए कैराना में मुख्यमंत्री योगी ने बिना नाम लिए ही अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी पर ताबड़तोड़ हमले किए। मुजफ्फरनगर दंगे की याद दिलाते हुए कहा कि मुख्यमंत्री आवास में पहले दंगाइयों को सम्मानित किया जाता था। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि पिछले साढ़े चार साल में हमने इस तरीके का माहौल बना दिया है जिससे अपराधी अब सिर उठाकर चलने के लायक नहीं रह गया है। जिसने भी व्यापारियों या निर्दोष लोगों पर गोली चलाई उसकी छाती में गोली मारकर दूसरे लोग की यात्रा करा दी है। उन्होंने कड़ी चेतावनी दी है कि दंगा किया तो दंगाइयों की आने वाली पीढ़ियों को भुगतना पड़ेगा। आपको बता दें कि योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पिछली सरकार में हमारे जनप्रतिनिधियों के खिलाफ झूठे मुकदमे दर्ज किए जाते थे, उन्हें जेल में डाल देते थे और दंगाइयों को मुख्यमंत्री आवास पर बुलाकर सम्मानित किया जाता था। लेकिन अब कानून को हाथ में लेने की किसी को भी इजाजत नहीं है। किसी ने इससे खिलवाड़ किया तो उसे पता है कि किस लोग की यात्रा पर निकलना पड़ेगा। जिसने कैराना में लोगों को पलायन के लिए मजबूर किया खुद वो पलायन कर गए। कैराना में मुख्यमंत्री योगी ने पीएसी बटालियन स्थापना के लिए भी शिलान्यास किया है और कहा कि पीएसी का डंडा चलेगा तो बड़े से बड़ा अपराधी दूसरे लोक की यात्रा करता दिखाई देगा। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि जब मुजफ्फरनगर में दंगा होता है तो कुछ लोग बड़े खुश होते हैं, कैराना से पलायन पर खुश होते हैं, तालिबान के शासन पर नारे लगाते हैं। तालिबानी मानसिकता नहीं चलने देंगे। तालिबानी मानसिकता बहन बेटियों का जीवन नरक बना देती है। जो लोग मजहबी जुनून के साथ जीते हैं उसको यूपी की धरती में हम बिल्कुल भी स्वीकार नहीं करेंगे। और बड़ी खबर, करणी सेना ने मेघालय के राज्यपाल सत्यपाल मलिक पर साधा जोरदार निशाना, कहा किसानों का ठेकेदार बनना है तो तुरंत दे दें इस्तीफा। ये आपको बता दें कि किसान आंदोलन को लेकर करणी सेना प्रमुख सूरजपाल अम्मू ने मेघालय के राज्यपाल सत्यपाल मलिक पर निशाना साधते हुए कहा कि सत्यपाल मलिक को राज्यपाल जैसे पवित्र और महत्वपूर्ण पद से तुरंत इस्तीफा दे देना चाहिए। दरअसल मलिक ने एक कार्यक्रम के दौरान किसान आंदोलन पर बात करते हुए कहा था कि देश में इतना बड़ा आंदोलन आज तक नहीं चला जिसमें 600 लोग शहीद हुए हैं। उन्होंने कहा कि अमूमन कोई हादसा होता है तो दिल्ली के नेताओं का शोक संदेश जाता है, लेकिन किसान आंदोलन के दौरान कई प्रदर्शनकारियों की मौत पर संसद में भी कोई भी प्रस्ताव नहीं दिया गया। वहीं किसान आंदोलन का समर्थन करने पर सूरजपाल अम्मू ने ट्वीट करके कहा कि सत्यपाल मलिक को राज्यपाल जैसे पवित्र और महत्वपूर्ण पद से तुरंत इस्तीफा दे देना चाहिए। अगर उन्हें किसान आंदोलन का समर्थन करना है तो धरने पर बैठें। आपको बता दें कि उन्होंने साफ कर दिया है कि यदि आपको किसानों का ठेकेदार बनना है तो तुरंत अपना इस्तीफा दे दें। और बड़ी खबर, तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने bjp नेताओं को दे डाली कड़ी चेतावनी, बोले जवान काट लेंगे। ये आपको बता दें कि राज्य के किसानों से धान की फसल खरीदने के वादे को धोखा बताते हुए तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव bjp प्रदेश अध्यक्ष बंदी संजय पर जमकर बरसे। मुख्यमंत्री ने इस दौरान bjp नेताओं को कड़ी चेतावनी भरे लहजे में ये तक कह दिया कि वो ओछी बातें करने से परहेज करें, नहीं तो उनकी जबान काट लेंगे। केसीआर ने कहा कि केंद्र सरकार ये साफ कर चुकी है कि वो धान की फसल नहीं खरीदेगी और कृषि मंत्री ने भी किसानों से दूसरी फसल का विकल्प चुनने को कहा है। केसीआर ने bjp प्रदेश अध्यक्ष पर हमलावर रुख अपनाते हुए कहा कि केंद्र सरकार कह रही है कि वो धान की फसल नहीं खरीदेगी और राज्य में bjp कह रही है कि वो खरीदेगी। ओछी बातों से बचें, अगर हमारे बारे में अनर्गल बोला तो हम राज्य के bjp नेताओं की जबान काट देंगे। और बड़ी खबर, भीम आर्मी प्रमुख चंद्रशेखर आजाद का बड़ा ऐलान, बोले योगी आदित्यनाथ जहां से भी लड़ेंगे चुनाव, मैं भी वहीं से लड़ूंगा चुनाव। ये आपको बता दें कि भीम आर्मी प्रमुख चंद्रशेखर उर्फ रावण ने सोमवार को बड़ा ऐलान कर दिया है। आजाद पार्टी के नाम से पहली बार चुनाव के मैदान में उतरने जा रहे चंद्रशेखर ने ऐलान किया है कि वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ खुलकर खुद मैदान में उतरेंगे। यूपी की सभी 403 सीटों पर चुनाव लड़ने की घोषणा कर चुके चंद्रशेखर ने गठबंधन पर भी अपनी स्थिति साफ कर दी है। एनडीटीवी से बातचीत में चंद्रशेखर ने कहा कि जहां से भी योगी आदित्यनाथ चुनाव लड़ेंगे वहीं से वो भी मैदान में उतरेंगे। चंद्रशेखर ने कहा कि चुनाव लड़ने का फैसला पार्टी की कोर कमेटी करती है। अगर आप मेरी इच्छा पूछेंगे तो मैं वहीं से चुनाव लड़ूंगा जहां से यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ चुनाव लड़ेंगे। पिछले साढ़े चार साल में उन्होंने जिस तरीके से लोगों पर अत्याचार किए हैं उसका बदला लेने के लिए उनके खिलाफ चुनाव लड़ूंगा और उन्हें विधानसभा में घुसने नहीं दूंगा। योगी कोई भी सीट तय कर लें, जहां से भी वो लड़ेंगे वहीं से मैं भी लड़ूंगा। चंद्रशेखर ने यह भी कहा कि योगी को हराने के लिए किसी मजबूत प्रत्याशी को ही मैदान में उतरना चाहिए। हम जब बात करते हैं कि भाजपा को रोकना है तो मतलब है कि योगी आदित्यनाथ को रोकना जरूरी है। योगी भाजपा के सबसे मजबूत प्रत्याशी हैं, ऐसे में उनके खिलाफ मजबूत प्रत्याशी ही होना चाहिए। अखिलेश यादव या बहन मायावती को लड़ना चाहिए। अगर दोनों लोग नहीं लड़ते हैं तो मुझे छोड़ दें लड़ने के लिए और मुझे सपोर्ट करें। अगर सपा बसपा भी कोई प्रत्याशी देती है तो योगी को ही मजबूती देगी। मेरी मांग भी रहेगी कि विपक्ष के लोग भी इस पर जरा सोचें। जब मैं जनता के बीच जाऊंगा तो लोग जानते हैं कि ये बिकाऊ नहीं बल्कि टिकाऊ व्यक्ति है, भागेगा नहीं। जब मैं योगी के खिलाफ उतरूंगा तो उन्हें सदन में नहीं जाने दूंगा। आपको बता दें, चंद्रशेखर आजाद ने कहा कि पिछले साढ़े चार साल में उन्होंने जिस तरीके से लोगों पर अत्याचार किए हैं उसका बदला लेने के लिए उनके खिलाफ चुनाव में लड़ूंगा और उन्हें विधानसभा में घुसने नहीं दूंगा। योगी कोई भी सीट तय कर लें, जहां से भी योगी लड़ेंगे वहीं से मैं भी चुनाव लड़ूंगा। यदि आप भी आजाद का समर्थन करते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और बड़ी खबर, शपथ लेने के बाद अभय चौटाला का बड़ा ऐलान, बोले किसान बोलेंगे तो फिर से दे दूंगा इस्तीफा। जी आपको बता दें कि एक विधायक के रूप में शपथ लेने के लिए ट्रैक्टर पर हरियाणा विधानसभा पहुंचे इंडियन नेशनल लोकदल के अभय सिंह चौटाला ने सोमवार को ऐलनाबाद उपचुनाव में अपनी जीत को किसानों की जीत करार दिया है। उन्होंने कहा कि अगर किसान कहेंगे तो वो अपना इस्तीफा देने से हिचकिचाएंगे नहीं। अभय चौटाला ने कहा कि ये जीत मेरी नहीं, ये किसानों की जीत है। अब मैं सिंघू बॉर्डर, टीकरी बॉर्डर और गाजीपुर सीमा पर जाऊंगा और किसानों से उनकी मांगों और अपेक्षाओं के बारे में पूछूंगा। संयुक्त किसान मोर्चा की जो भी मांग होगी मैं उसे पूरा करूंगा। अगर वे मुझे फिर से इस्तीफा देने के लिए कहते हैं तो मैं फिर से अपना इस्तीफा दे दूंगा। इनेलो महासचिव ने 2 नवंबर को ऐलनाबाद विधानसभा सीट पर उपचुनाव जीता है। उन्होंने केंद्र सरकार के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन कर रहे किसानों के समर्थन में अपना इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद इस सीट पर उपचुनाव जरूरी हो गया था। आपको बता दें कि चुनाव जीतने के बाद और शपथ ग्रहण करने के बाद अभय चौटाला ने फिर से ऐलान कर दिया है और कहा कि ये जीत मेरी नहीं है, ये जीत किसानों की जीत है। उन्होंने साफ कर दिया है कि संयुक्त किसान मोर्चा की जो भी मांग होगी मैं उसे पूरा करूंगा। अगर वे मुझे फिर से इस्तीफा देने के लिए कहेंगे तो मैं फिर से अपना इस्तीफा दे दूंगा।
और बड़ी खबर, राफेल डील में एक नया धमाका, रिपोर्ट में बड़ा दावा, बिचौलियों को दी गई पैंसठ करोड़ रुपए घूस, सीबीआई और ईडी को भी थी जानकारी। ये आपको बता दें कि राफेल सौदे को लेकर फ्रांस की एक ऑनलाइन पत्रिका मीडिया पार्ट ने नया दावा किया है। पत्रिका ने फेक इनवॉइस पब्लिश कर दावा किया है कि राफेल बनाने वाली फ्रांसीसी कंपनी द सॉल्ट एविएशन ने डील कराने के लिए भारतीय बिचौलिए सुसेन गुप्ता को करीब पैंसठ करोड़ रुपए की रिश्वत दी थी और इसकी जानकारी सीबीआई और ईडी को भी थी, मगर उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि दस्तावेजों के होने के बावजूद भारतीय एजेंसियों ने मामले को आगे नहीं बढ़ाने का फैसला किया। बता दें कि भारत ने फ्रांस से उनसठ हजार करोड़ रुपए में छत्तीस राफेल विमान का सौदा किया था। बड़ी खबर, विपक्ष के खिलाफ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के तीखे तेवर, बोले देश और समाज को बांटने का काम कर रहा विपक्ष। जी आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने विपक्ष के खिलाफ तीखे तेवर दिखाते हुए आरोप जड़ा कि ये लोग देश और समाज को बांटने का काम कर रहे हैं, तरह तरह के वक्तव्य देकर लोगों को भड़काने का काम कर रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सोमवार को रामपुर में फिजिकल कॉलेज ग्राउंड पर आयोजित जनसभा को संबोधित कर रहे थे। वो आजम के गढ़ में उन पर ही तंज कसने से भी नहीं चूके और कहा कि जेल में बंद कोरोना पीड़ितों का भी उचित इलाज कराया गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ रामपुर पहुंचे और तिरसठ पॉइंट अट्ठावन करोड़ रुपए की परियोजनाओं का शिलान्यास व लोकार्पण करने के बाद जनता से मुखातिब हुए। उन्होंने कहा कि भारत विरासत का देश है और हर हाल में दुनिया की सबसे प्राचीन विरासत को सुरक्षित और संरक्षित करने का दायित्व भी हम सबका है। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में एक भारत श्रेष्ठ भारत के निर्माण की दिशा में कदम बढ़ाया गया है। उसी के तहत कश्मीर में 370 की धारा हटाई गई। अयोध्या में भगवान श्री राम के भव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है। हमारे पर्व और त्योहार इसी विरासत के हिस्से हैं, लेकिन कुछ लोगों को ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। देश का पैसा देश के विकास में लग रहा है, ये भी इन्हें अच्छा नहीं लगता है। कोरोना कालखंड के दौरान ये लोग कहीं भी दिखाई नहीं दिए। जो विपत्ति के समय आपके साथ खड़ा नहीं हो सकता वो आपका हितैषी नहीं हो सकता। और बड़ी खबर, रालोद का Congress के साथ नहीं होगा गठबंधन, जयंत चौधरी ने संभावनाओं से किया साफ इनकार। ये आपको बता दें कि राष्ट्रीय लोकदल यानी रालोद प्रमुख जयंत चौधरी ने आगामी उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में Congress के साथ गठबंधन की संभावना से साफ इनकार कर दिया। आपको बता दें कि शामली में पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी की समाजवादी पार्टी और सपा के साथ गठबंधन को लेकर बातचीत अंतिम चरण में है। आपको बता दें कि रालोद नेता ने हाल ही में लखनऊ हवाई अड्डे पर Congress महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा से भी मुलाकात की थी और बाद में दोनों छत्तीसगढ़ सरकार के चार्टर्ड विमान से दिल्ली रवाना हुए थे। इस घटनाक्रम से राजनीतिक गलियारे से गठबंधन को लेकर कई तरीके के कयास लगाए जाने लगे थे। ये पूछे जाने पर कि क्या ये बैठक सीटों के बंटवारे के संबंध में सपा पर दबाव बनाने की रणनीति का हिस्सा था, तो रालोद के एक वरिष्ठ नेता ने कहा कि किसी पर कोई दबाव नहीं डाला गया, ये एक शिष्टाचार मुलाकात थी और पहले के नेताओं के बीच में ऐसा होना आम था, लेकिन भाजपा ने इस चलन को बदल दिया है और राजनीति में लोग एक दूसरे के दुश्मन बन गए हैं। आपको बता दें कि जयंत चौधरी ने साफ कर दिया है कि उनका गठबंधन Congress के साथ नहीं होगा। और बड़ी खबर, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के बयान पर अखिलेश यादव ने बोला जोरदार हमला, कहा भाजपा का आचरण और प्रकृति दोनों दंगाई। ये आपको बता दें कि कैराना में सोमवार की सुबह योगी आदित्यनाथ ने मुजफ्फरनगर दंगे की याद दिलाते हुए समाजवादी पार्टी पर ताबड़तोड़ हमला किया। बिना अखिलेश यादव का नाम लिए यहां तक कहा कि दंगाइयों को मुख्यमंत्री आवास में बुलाकर सम्मानित किया जाता था। योगी के आरोपों के बाद सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने तगड़ा पलटवार किया है। अखिलेश यादव ने कहा कि भाजपा ने अपने अब तक के कार्यकाल में प्रदेश में सिर्फ अव्यवस्था और अराजकता फैलाने के अलावा दूसरा कोई भी काम नहीं किया है। उसका आचरण और प्रकृति दोनों दंगाई किस्म की है। नफरत का ताना बाना फैलाने के साथ समाज को बांटने और विभाजनकारी प्रवृत्तियों को बढ़ाने में ही भाजपा लगी रहती है। झूठ के लिए ही उसका मंथन निरंतर चलता रहता है। भाजपाई रामराज में भाजपा सरकार की डबल इंजन वाली गाड़ी का किसानों को कुचलना लगातार जारी है। आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने कहा कि उपचुनावों के हाल ही में जो परिणाम आए हैं उससे हवा का रुख सामने आ गया है। भाजपा इसमें हारी है और पीछे रह गई है। जनता ने तय कर लिया है कि वो अब भाजपा के बहकावे में नहीं आने वाली है। वर्ष 2022 में होने वाले प्रदेश विधानसभा के चुनावों में भी अब करारी शिकस्त खाना और बहुत पीछे रह जाना ही भाजपा की नियति होगी। आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने साफ कर दिया है कि 2022 के विधानसभा चुनाव में भाजपा का सुपड़ा साफ होगा। और बड़ी खबर, किसानों को मिली बड़ी जीत। लखीमपुर केस की सुनवाई शुक्रवार तक टली। पूर्व जज से जांच कराने के पक्ष में उतरा सुप्रीम कोर्ट। जी आपको बता दें कि किसान भी यही चाहते थे, इसलिए किसानों की ये बड़ी जीत है। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में पिछले महीने हुई हिंसा में आठ लोगों की मौत के मामले में सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट इस मामले की जांच अब किसी पूर्व जज से कराने के पक्ष में है। सुप्रीम कोर्ट ने मामले की सुनवाई अब अगले शुक्रवार तक टालते हुए कहा कि जांच के लिए किसी पूर्व जज को नियुक्त करेंगे। मामले पर सुनवाई के दौरान मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना ने कहा कि कोर्ट जिस तरीके से इस मामले की जांच को चाहता है उस तरीके से जांच नहीं हो रही। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार की स्टेटस रिपोर्ट पर कहा कि रिपोर्ट में कुछ भी नहीं है, यहां तक कि लैब रिपोर्ट्स भी नहीं दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार को स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करने के लिए 10 दिन का समय दिया था। लैब रिपोर्ट्स नहीं होने को लेकर उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से पेश हुए वरिष्ठ वकील हरीश साल्वे ने कहा कि रिपोर्ट 15 नवंबर तक आएगी और रिपोर्ट आना उनके हाथ में नहीं है। कोर्ट ने कहा कि हमें अब इस पर विश्वास नहीं है कि आपके राज्य की जुडिशियल कमेटी इस मामले की निगरानी सही से कर रही है, इसलिए हमें किसी और हाई कोर्ट के पूर्व जज को नियुक्त करना होगा। कोर्ट ने कहा कि पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के जस्टिस राकेश कुमार जैन या जस्टिस रंजीत सिंह इस मामले की देखरेख करेंगे। आपको बता दें कि फिलहाल किसानों को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। ये थी अब तक की बेहद बड़ी खबरें। यदि आप भी चाहते हैं कि भारत जल्द से जल्द कोविड मुक्त हो जाए और किसानों को न्याय मिले तो इस वीडियो को लाइक कर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन जरूर दबा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।